Welcome to INEXT exam. आज है 28 सितंबर 2022 और 28 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व पर्यटन दिवस यानी कि वर्ल्ड टूरिज्म डे ये हर साल 27 सितंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। दुनिया के विभिन्न हिस्सों में पर्यटन को बढ़ावा देने पर ध्यान केंद्रित करने के लिए हर साल 27 सितंबर को वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया जाता है। अच्छा, वर्ल्ड टूरिज्म डे, तो इस बार के वर्ल्ड टूरिज्म डे की थीम क्या है? तो इस बार की थीम है रीथिंकिंग टूरिज्म। क्या है? रीथिंकिंग टूरिज्म। तो इतना आप वर्ल्ड टूरिज्म डे के बारे में याद रखिए। और सितंबर में अब तक जितने भी इंपॉर्टेंट डे बनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे बिल्कुल सीक्वेंस में लिख दिए हैं। आप वीडियो को पॉज करिए और इनको एक बार रिवाइज जरूर करिए और इनसे रिलेटेड जितने भी फैक्ट मैंने आपको बताए थे वो भी आपके माइंड में क्लिक करने चाहिए। जैसे ये 22 सितंबर को वर्ल्ड राइनो डे मनाया गया था, तो इंडिया में कौन सा राइनो सबसे ज़्यादा पाया जाता है? एक सींग वाला राइनो, यानी कि एक सींग वाला गेंडा इंडिया में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? असम और पश्चिम बंगाल, यही दो राज्य हैं जहाँ पे एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है। एक सींग वाले गेंडे के लिए इंडिया में कौन सा नेशनल पार्क सबसे ज़्यादा फेमस है? काजीरंगा नेशनल पार्क। कहाँ पे है? असम में है। और काजीरंगा नेशनल पार्क से रिलेटेड एक और क्वेश्चन मैंने आपको बताया था, इंडिया का इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। तो इस तरह ये चीज़ें आपके माइंड में क्लिक करनी चाहिए। एक चीज़ से दूसरी चीज़ को लिंक करो, दूसरी चीज़ से तीसरी चीज़ को लिंक करो और तीसरी से चौथी को लिंक करो। इस तरह से माइंड में एक चेन बन जानी चाहिए। और अगर ये चेन आपके माइंड में बनने लगी तो यकीन मानिए आपको बहुत सारी चीज़ें बहुत आसानी से याद रहेंगी। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जनजातियों पर विश्व कोष जारी किया है? तो अभी उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने जनजातियों पर विश्व कोष जारी किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। राज्य में रहने वाले सभी बासठ आदिवासी समुदाय की परंपराओं और संस्कृतियों को कवर करते हुए ये जनजातियों पर विश्व कोष जारी किया गया है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। और उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप। व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? एक अप्रैल को। अभी समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार 2022 में उड़ीसा को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण उड़ीसा में किया गया। कोयला मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय खनिज कांग्रेस 2022 का आयोजन भुवनेश्वर में किया गया। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और चिल्का लेक है। चिल्का लेक भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। अच्छा, यूनेस्को ने उड़ीसा के दो गांव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गांव कौन से हैं? नोलिया शाही और वेंकट रायपुर। उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। अच्छा, नुआखाई उत्सव उड़ीसा में मनाया जाता है। रज पर्व उड़ीसा में मनाया जाता है। चैत्र यात्रा उत्सव उड़ीसा में मनाया जाता है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है, जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। ये जिस तरह से और जिस फ्लो के साथ मुझे चीज़ें याद हैं, मेरी कोशिश है कि आपको भी इसी फ्लो के साथ और इसी तरह याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनपीसीआई के एमडी एंड सीईओ के रूप में कैसे नियुक्त किया गया? तो अभी फिर से एनपीसीआई के एमडी एंड सीईओ के रूप में दिलीप असवे को अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इमेज में देख लीजिए, ये हैं दिलीप अश्वे। इनको अभी फिर से एनपीसीआई के एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया। एनपीसीआई यानी कि national payment corporation of India, इसकी स्थापना कब हुई? 2008 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और अब इसके फिर से एमडी एंड सीईओ बन गए हैं दिलीप अश्वे। अच्छा, अभी राष्ट्रीय सुशासन केंद्र के नए महानिदेशक के रूप में भारत लाल को नामित किया गया। भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सचिव बने हैं विजय कुमार। शियाम के नए अध्यक्ष बने विनोद अग्रवाल। एलआईसी इंडिया लिमिटेड के सीएमडी बने हैं प्रसन्ना कुमार मोटपल्ली। दूसरी बार भारत के अटॉर्नी जनरल बनेंगे मुकुल रोहतगी।
वरिष्ठ राजनयिक प्रकाश चंद्र को इरिट्रिया में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया। नागेश सिंह को थाईलैंड में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया और विक्रम दोरईस्वामी ये यूके में भारत के नए उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला है? तो अभी उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 ये उत्तर प्रदेश को क्यों मिला? तो उत्तर प्रदेश को स्वास्थ्य सुविधा रजिस्टर में विभिन्न स्वास्थ्य सुविधाओं को जोड़ने के लिए ये पुरस्कार मिला है। अब उत्तर प्रदेश तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। ये किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को पहली एसईओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया। फास्ट ट्रैक कोर्ट में पेंडिंग केसेस के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क लखनऊ में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने अवैध शराब और नशीली दवाओं के व्यापार के लिए एंटी नारकोटिक्स फोर्स का गठन किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने पंचामृत योजना शुरू की और वाराणसी में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन हुआ है। उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्टैश फिन के स्वतंत्र निदेशक कौन बने? तो अभी विजय जसूजा स्टैश फिन के स्वतंत्र निदेशक बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये क्या है? स्टैश फिन, ये एक अग्रणी फिनटेक प्लेटफॉर्म है। आप इमेज में देखिए, ये हैं विजय जसूजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेगी? तो अभी जियोर्जिया मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। इटली में ब्रदर्स पार्टी ऑफ इटली की नेता हैं जियोर्जिया मेलोनी। इन्होंने अभी हुए आम चुनाव में जीत हासिल की है और अब ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी। ये हैं जियोर्जिया मेलोनी। अब इटली तो ये है मैप में इटली। इटली की कैपिटल क्या है? रोम। इटली की करेंसी क्या है? यूरो। और इटली की अब नई प्रधानमंत्री बनेंगी जियोर्जिया मेलोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने फ्लाई बिग उड़ान का उद्घाटन किया? तो अभी मणिपुर के chief minister N Biren Singh ने उड़ान योजना के तहत ये एक नई सेवा फ्लाई बिग का उद्घाटन किया है। अब मणिपुर तो ये है मैप में मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और मणिपुर के गवर्नर कौन है? ला गणेशन।
अभी इम्फाल में आम लोगों की शिकायतों के लिए सीएम द हैसी पोर्टल का शुभारंभ हुआ। खोंगजोंग दिवस ये 23 अप्रैल को मणिपुर में मनाया गया। पूर्वोत्तर का सबसे ऊँचा राष्ट्रीय ध्वज जिसकी ऊंचाई एक सौ पैंसठ फीट है, ये मणिपुर के बिष्णुपुर ज़िले में फहराया गया। मणिपुर के मुख्यमंत्री ने catch the rain campaign launch किया। लाई हरोबा त्योहार ये मणिपुर में मनाया गया। संगई महोत्सव मणिपुर में मनाया जाता है और मीराबाई चानू को मणिपुर गवर्नमेंट ने एएसपी अपॉइंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने जलदूत ऐप विकसित किया है? तो अभी ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जलदूत ऐप विकसित किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जलदूत ऐप ये ग्रामीण विकास मंत्रालय ने देश भर के गाँव में चयनित कुओं के जलस्तर को मापने के लिए विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो अभी 2022 के दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से आशा पारेख को सम्मानित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं प्रतिष्ठित अभिनेत्री आशा पारेख और इन्हीं को 2022 के दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इनको उन्नीस सौ बानवे में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एएसआईसी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो अभी राजेंद्र कुमार को एएसआईसी का महानिदेशक अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एएसआईसी यानी कि एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1952 में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और अब इसका महानिदेशक राजेंद्र कुमार को अपॉइंट किया गया। अच्छा, अभी क्रेडिट सुइस के नए सीएफओ बने दीक्षित जोशी। एनआईआई के निदेशक के रूप में देबाशीष मोहंती को नियुक्त किया गया। सुरक्षा बल के महानिरीक्षक के रूप में प्रवीण छाबड़ा को नियुक्त किया गया। राजेश वर्मा को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का सचिव नियुक्त किया गया है। बजाज इलेक्ट्रिकल्स ने अनुज पोद्दार को एमडी एंड सीईओ के रूप में पदोन्नत किया। अल्केश वर्मा ये संयुक्त राष्ट्र के उच्च स्तरीय इंटरनेट पैनल में नियुक्त हुए हैं और भारतीय एयरटेल ने गोपाल विट्ठल को प्रबंध निदेशक के रूप में अपॉइंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने one week one lab theme आधारित अभियान की घोषणा की? तो केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने one week one lab theme आधारित एक अभियान की घोषणा की है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। तकनीकी सफलताओं और नवाचारों को प्रदर्शित करने के लिए ये one week one lab theme आधारित अभियान की घोषणा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पूर्व अमेरिकी सुरक्षा कॉन्ट्रैक्टर एडवर्ड स्नोडेन को अपनी नागरिकता प्रदान की है? तो अभी रूस ने एडवर्ड स्नोडेन को अपनी नागरिकता प्रदान की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एडवर्ड स्नोडेन 2013 से रसिया में आ गए हैं और अब इनको रसिया ने अपनी नागरिकता प्रदान की है। ये हैं पूर्व अमेरिकी सुरक्षा कॉन्ट्रैक्टर एडवर्ड स्नोडेन। अब रूस ने इनको नागरिकता प्रदान की है तो ये है मैप में रूस। रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को। रूस की करेंसी क्या है? Russian rouble. रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर पुतिन। और रूस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिखाइल मिशुस्तिन। अभी व्लादिमीर पुतिन की जीवनी Putin his life and times Philip Short द्वारा लिखी गई। रूस ने 2024 के बाद अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया। 2022 में भारत का सबसे बड़ा डाई अमोनियम फास्फेट खाद्य आपूर्तिकर्ता रूस बना है और रूस के पत्रकार दिमित्री मुराटोव ने यूक्रेन के बच्चों की मदद के लिए अपना नोबेल शांति पुरस्कार बेचा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ओईसीडी ने वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो ओईसीडी ने 2022-23 में भारत की जीडीपी विकास दर 6.9 परसेंट रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और कल ही मैंने आपको बताया था S and P global ratings ने 7.3 परसेंट रहने का अनुमान लगाया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है? तो अभी तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? R N Ravi. अच्छा, अभी तमिलनाडु सरकार ने नंजरायन टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है। तमिलनाडु को अगस्त मलाई में अपना पांचवा हाथी रिजर्व मिला है। तमिलनाडु सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की है। तमिलनाडु ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की और स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग में तमिलनाडु टॉप पर रहा। आपको पता है पूरे देश में मछली के उत्पादन में तमिलनाडु नंबर वन पे है। खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु नंबर वन पे है। तमिलनाडु में चित्रई उत्सव मनाया जाता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। जल्लीकट्टू का आयोजन तमिलनाडु में किया जाता है। तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टे एक्स टू अवार्ड मिला था। इतना आप तमिलनाडु के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दो नए प्रायोगिक उपग्रह सियान 14 और सियान 15 लॉन्च किए हैं? तो ये चाइना ने लॉन्च किए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, चाइना ने लॉन्च किए हैं तो चाइना की स्पेस एजेंसी का नाम क्या है? सी एन एस ए, यानी कि चाइनीज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन।
अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कौन सी राज्य सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी? तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में बतुकम्मा पुष्प उत्सव मनाया गया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.